नमस्कार साथियों साथ ही इस समय आप अपनी स्क्रीन पर मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल का एक विज्ञापन देख रहे हैं, जो कि 8 दिसंबर 2023 को जारी किया गया है। जो विज्ञापन है वह माध्यमिक शिक्षा मंडल में परामर्शदाताओं की नियुक्ति को लेकर जारी किया गया है। आप सभी को मालूम ही है, प्रत्येक वर्ष माध्यमिक शिक्षा मंडल में छात्र छात्राओं को परामर्श के लिए परामर्शदाता नियुक्त किए जाते हैं, जो कि पारिश्रमिक के आधार पर नियुक्त होते हैं। इसमें यदि हम देखें, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा 1 जनवरी से 31 दिसंबर 2024 तक हेल्पलाइन सेवा संचालन हेतु अनुभवी एवं पात्र परामर्शदाताओं से पारिश्रमिक आधार पर आवेदन आमंत्रित है। जो आवेदन है वह आमंत्रित किए गए हैं और इनकी जो नियुक्ति होगी वह 1 जनवरी से 31 दिसंबर 2024 तक के लिए होगी। जो भी छात्र छात्राएं हेल्पलाइन के माध्यम से परामर्श लेना चाहेंगे उनके लिए यह परामर्श देने का कार्य करेंगे। आवश्यक योग्यता इसमें यदि देखें, मनोविज्ञान विषय से स्नातकोत्तर उपाधि यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय द्वारा प्रदत्त। साले विद्यार्थियों की अकादमिक काउंसलिंग का न्यूनतम दो वर्ष का अनुभव होना अनिवार्य है। आवेदक की अधिकतम आयु 1 जनवरी 2024 की स्थिति में पचपन वर्ष से अधिक न हो। आवेदन पत्र का निर्धारित प्रारूप, चयन प्रक्रिया तथा कार्य की जो अन्य शर्तें हैं वह मंडल की वेबसाइट पर उपलब्ध है। M P B S E dot N I C dot in पर आप इन्हें देख सकते हैं। माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल स्थित विज्ञान केंद्र कक्ष में कार्यालयीन समय में भी इसे आप देख सकते हैं। निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल स्थित विज्ञान केंद्र कक्ष में दिनांक 21/12/23 तक कार्यालयीन समय 5:30 बजे तक जमा किए जा सकते हैं। इसकी आप देख सकते हैं आवेदन प्रारूप का जो आवेदन का जो प्रारूप है, सबसे पहले नाम, फिर इंग्लिश में पिता का नाम, जन्म तिथि, पता, संबंधित का फोन नंबर, निवास, संबंधित की बैंक की जानकारी, पैन नंबर, ईमेल और शैक्षणिक योग्यता इसमें आपको देनी होगी। साले विद्यार्थियों की अकादमिक काउंसलिंग का अनुभव आपको देना होगा। पीजी डिप्लोमा और कंप्यूटर डिप्लोमा अन्यत्र कार्य है अथवा नहीं, वो जानकारी आपको इस आवेदन प्रारूप में भरनी है। जन्म तिथि हेतु हाई स्कूल की अंकसूची इसमें लगाई जाएगी। नियुक्ति का प्रमाणीकरण, आवेदक का नाम वर्तमान में संस्था में पद पर कार्यरत है, इनका कार्य समय, इनका चयन मंडल हेल्पलाइन सेवा में होने की दशा में इस संस्था कार्यालय को किसी प्रकार की आपत्ति नहीं है, ये नियुक्ता प्रमाणीकरण आपको देना होगा। सेवा शर्तें आप देख सकते हैं। चयनित काउंसलर को निर्धारित दिनांक तथा मंडल की हेल्पलाइन सेवा ज्वाइन करना अनिवार्य है। नियत तिथि तक ज्वाइन न करने की स्थिति में संबंधित काउंसलर का चयन स्वतः निरस्त माना जाकर रिजर्व सूची से वरीयता क्रम अनुसार रिजर्व काउंसलर को कार्यरत काउंसलर के रूप में चयनित किया जाएगा।
काउंसलिंग कार्य हेतु मंडल में स्वीकृत दर अनुसार दो सौ रुपये प्रति घंटे की दर से मानदेय देय होगा, जो प्रति माह कार्य में उपस्थिति के आधार पर गणना कर सीधे संबंधित काउंसलर के बैंक खाते में जमा किया जाएगा। यानी कि दो सौ पंद्रह रुपये प्रति घंटे, यदि आप चार घंटे बैठेंगे तो आठ सौ साठ रुपये प्रति दिवस आपको प्राप्त होगा और उसी तरह आप जितने दिवस जितने घंटे कार्य करेंगे उसी आधार पर राशि आपके बैंक खाते में भेजी जाएगी। परामर्शदाताओं द्वारा अन्य विभाग, कार्यालय, स्कूल आदि में कार्यरत होने की दशा में उस विभाग की नियुक्ता से कार्यरत समय के उल्लेख सहित अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रस्तुत करें। चयनित उम्मीदवार को प्रातः आठ बजे से रात्रि आठ बजे के मध्य चार चार घंटे की पारियों में अपनी सेवाएं देनी होंगी। यानी कि इसमें जो सेवाएं हैं महज चार घंटे की होंगी, जो आवश्यकता अनुसार समय समय पर रोटेशन पद्धति के से परिवर्तित की जा सकेंगी। मंडल के निर्धारित कार्यक्रम अनुसार समय में सेवाएं देने से इनकार किए जाने पर सेवाएं समाप्त की जाएंगी। तो इस तरीके से ये महत्वपूर्ण दिशा निर्देश भी इस पत्र के माध्यम से दिए गए हैं। काउंसलर की शैक्षणिक योग्यता हम आपको पहले ही इसमें अवगत करा चुके हैं और काउंसलर के चयन हेतु मूल्यांकन के जो मापदंड है, मनोविज्ञान विषय में स्नातकोत्तर उपाधि यदि आपके पास है सत्तर अंक, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा के दस अंक है, degree PG diploma in computer है तो दस अंक है और साक्षात्कार दस अंक का रहने वाला है। पात्र उम्मीदवारों की सूची तैयार की जाकर समिति के अनुमोदन उपरांत पात्र उम्मीदवारों को साक्षात्कार हेतु उनतीस बारह तेईस को आमंत्रित किया जाएगा, जिसकी सूचना ईमेल के माध्यम से दी जाएगी। समस्त काउंसलर्स को माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल द्वारा दिए जाने वाले सभी उन्मुखीकरण कार्यक्रमों में सम्मिलित होना अनिवार्य है, अन्यथा संबंधित काउंसलर की सेवाएं समाप्त की जाएंगी। किसी भी स्थिति में मंडल हित में निर्णय का अधिकार सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल का होगा। तो इस तरीके से यदि हम देखें तो परामर्शदाताओं की नियुक्ति को लेकर मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल ने यह विज्ञापन जारी किया है और इस विज्ञापन में जो भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं वह अपना आवेदन कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी कार्यालय में किसी भी पद पर नियुक्त क्यों ना हो, चाहे आप एक शिक्षक के रूप में भी कार्यरत क्यों ना हो, तब भी आप चार घंटे की सेवाएं यहाँ पर दे सकते हैं। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।